BCCI cricket trial की fees क्यों लेती है जियां guys बहुत से क्रिक्टरों के मन में यह सवाल होगा तो guys आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि BCCI cricket trial के fees क्यों लेती है इतना Amir cricket board होके भी वह domestic cricket trial के fees लेता है तो मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ reason जिसे कि आपके सवालों के जवाब मिल जाएं लेकिन domestic cricket की वज़े से नहीं तो इसलिए domestic cricket की जो cricket trial होते हैं उनमें fees ली जाती है क्योंकि वो domestic cricket association उन्हें organize करवाती है और उन्हें ये trial organize करवाने के लिए fund की जरूरत होती है जो की वो cricket trial से ही लेती state की जो association होती है और district की जो cricket association होती है वो मिलके जे ट्रायल और्गनाईज करवाते हैं जाने कि जितना भी 3-4 प्रपिया लिया जाता है उसके आपको benefit भी वहाँ पर मिल जाते हैं जैसे कि आपको वहाँ पर food प्रवाइड करवाया जाता है आपको refreshment प्रवाइड करवाया जाता है तो इसके बाद guys दूसरा reason यह है कि अगर cricket trial free में करवाय जाएगे तो बहुत सारे player वहाँ पर आ जाएगे जो unprofessional है वो भी cricket trial देने आ जाएगे तो ऐसे में अगर fees उसमें included होगी तो सिर्फ वही player आएगे जो की professional है जो की अपनी game को लेकर serious है सिर्फ वही fees pay करके cricket trial देने जाते हैं तो guys जहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि BCI की cricket trial की fees बहुत जादा कम होती है अगर देखा जाए तो private trial के मुकाबले काफी कम होती है private trial में जहाँ पर 1000-1500 रपे लिये जाते हैं पर cricket trial के लेकिन वहीं पर BCI cricket trial के सिर्फ 300-400 रपे लिये जाते हैं और BCI cricket trial देने का ये फैदा कि आपका नाम बनता है कि आपने district के लिए खेला है आपने state के लिए खेला है तो guys ये थी BCI के बारे में आपके कुछ सवाल की BCI cricket trial के पैसे क्यों लेती है जबकि BCI इतना अमीर cricket board है तो guys I am sure कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा तो guys अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें आपको ऐसी ही अच्छे अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी